तो क्या हाल चाल, सब बढ़िया। तो आज की इस वीडियो में मैं आप सभी बच्चों को बीबीएम यूनिवर्सिटी में आप सभी बच्चे फोर ईयर अंडर ग्रेड प्रोग्राम के थ्रू आप सभी बच्चे सेमेस्टर थर्ड सेशन बाईस छब्बीस में आप सभी बच्चे पढ़ रहे हैं। और आप सभी बच्चों को देखिए MDC का पेपर, Minor का पेपर और एसी का पेपर, इसमें आपको क्या रखना है सिलेक्शन प्रोसेस समझिएगा। और साथ ही साथ देखिए एक अपडेट आया हुआ है जहाँ तक मुझे सुनने में आ रहा है कि आपका जो परीक्षा है वो जनवरी में होगा या नहीं होगा, ये भी मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो वीडियो को देखिएगा, वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर अगर न्यू आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि इसी प्रकार पल पल की हर अपडेट आपको वहां से मिलते रहे। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram ग्रुप और एक Facebook page का लिंक है, दोनों में जुड़ जाइए। कुछ अभी अपडेट आएगा तो वहां पे आपको शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। देखिए मैं आपको फिर से ये पीडीएफ एक बार दिखा दे रहा हूँ, समझते चलिएगा। आप किसी भी ऑनर्स के, चाहे आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं, साइंस से, कॉमर्स से, कोई दिक्कत नहीं है, चाहे वोकेशनल कोर्स के भी छात्र छात्रा हैं तो ठीक है। देखिए क्या है पेपर समझना आपके लिए। जो भी बच्चा, देखिए पहले MDC का बता देता हूँ, यहाँ पर एक वर्ड लिखा हुआ आप लोग पढ़ लीजिएगा, मैंने आपको स्टार्टिंग देने में बताया था जब वीडियो बनाया था कि do not select subject if only, ठीक है। इसमें से कोई भी आप select, do not select subject if any, अगर आपने सेमेस्टर वन और सेमेस्टर टू में इनमें से कोई एक अगर आईआरसी रखा हुआ है तो उसे आप MDC में नहीं चुन सकते। जैसा कि आपको सेमेस्टर वन और टू में आईआरसी पेपर रखने के हिसाब से दिया गया था, आपको जो भी रखना आप लोग रख सकते थे, कोई बच्चा ज्योग्राफी रख रहा था, कुछ भी रख सकता था। लेकिन यहाँ पर बोल दिया गया कि MDC पेपर जो है वो आपको इसमें से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक ही चुनना है, ठीक है। चलिए मैं मान के चलता हूँ, लेकिन वो सब्जेक्ट आपका सेमेस्टर वन में आईआरसी वन और आईआरसी टू में नहीं होना चाहिए। तो यानी आईआरसी वन में अगर कोई बच्चा आपने जो भी रखा होगा, ये दो सब्जेक्ट छोड़ के आपको इसमें से कोई चुनना होगा। अब कोई बच्चा बोलेगा कि सर हम तो साइंस बैकग्राउंड से हैं तो हमने आईआरसी फिजिक्स रखा हुआ था, कोई बोलेगा सर हमने सेमेस्टर टू में मैथ रखा हुआ था। भैया ये MDC के लिए बोला गया है, आपको Minor के लिए कुछ नहीं बोला है। देखिए लिख ही दिया गया है select one subject as minor from discipline for semester third, five and seven, यानी इसमें से कोई एक Minor पेपर आप चुन लीजिए, बोल ही दिया गया, वही वाला Minor पेपर आपका सेमेस्टर थर्ड में भी चलेगा, सेमेस्टर फाइव में भी चलेगा, सेमेस्टर सेवन में चलेगा। तो MDC का Minor से कोई रिलेशन नहीं है। आपने अपना MDC पेपर जो भी रखा था उसको Minor वाला से कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर आपने सेमेस्टर वन और टू में मान के चलते फिजिक्स और मैथ रखा होता, आप इन दोनों में से कोई एक चुन लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होने वाला, क्योंकि दोनों का सिलेबस देखिए अलग अलग है। MDC का भी सिलेबस अलग है, Minor पेपर का सिलेबस अवेलेबल है, तो अवेलेबल है, और दोनों का दोनों सिलेबस भी जो अलग अलग है, इसलिए Minor का MDC से कोई रिलेशन नहीं है। बस याद ये रखना है कि आपका जो सेमेस्टर वन का आईआरसी पेपर वन है और आईआरसी पेपर जो टू था वो MDC में बस नहीं चुनना है। बाकी आप सभी बच्चों में से कोई बच्चा बोलेगा कि सर हम लोग एसी यहाँ पर इंग्लिश रख लेते हैं, यहाँ पर भी आप बोलिएगा कि सर हम लोग यहाँ इंग्लिश रख लेते हैं, नहीं इंग्लिश का ऑप्शन तो कहाँ है? फिर बोले बच्चे हम लोग सर हिंदी तो रख सकते हैं। भाई आप हिंदी रख लो ना, मुझे कोई दिक्कत नहीं होने वाला। एईसी अलग पेपर होता है, एईसी मतलब एबिलिटी एनहेंसमेंट कोर्स, आपकी एबिलिटी को बढ़ाया जाता है इसके थ्रू।
और इसका सिलेबस अलग है, इसका सिलेबस अलग है, इसका सिलेबस, तो आप लोग एसी में चाहे तो हिंदी या इंग्लिश कोई भी रख लीजिए, MDC में भी किसी में से कोई चुन लीजिए। शर्त यही है कि आपका सेमेस्टर वन और टू में आईआरसी वन आईआरसी टू में ये MDC वाला सब्जेक्ट मत इंक्लूड कर दीजिएगा। अब कोई बच्चा बोले सर हम लोग सेम भी तो रख सकते हैं, भाई सेम कैसे रखोगे आप बताओ ना। केमिस्ट्री यहाँ रख दोगे तो केमिस्ट्री आपके पास ऑप्शन नहीं है, यहाँ केमिस्ट्री का ऑप्शन है आपके पास नहीं है, तो सेम तो आपका ऐसे भी ओवरऑल नहीं होने वाला। इसलिए आप सही बच्चे सब्जेक्ट सिलेक्शन, आप बोलिएगा सर आप साइंस का ही बता रहे हो, भाई लो मैं आपको आर्ट्स का सब्जेक्ट दिखा देता हूँ। कोई बच्चा बोलेगा सर हम लोग हिंदी ऑनर्स के, तो भाई लो हिंदी दिखा देता हूँ, हिंदी ऑनर्स का है, बोलेगा हिंदी एसी रख लेते हैं, रख लो भाई मुझे कोई दिक्कत नहीं। अब आपको इसमें से कोई एक MDC रखना है जो आप लोग सेमेस्टर वन और टू में नहीं रखे वो छोड़ दीजिए, बाकी चलिए मान के चलते आपने सेमेस्टर वन में हिस्ट्री रखा था, सेमेस्टर टू में पॉलिटी रखा था। अब इन दो पेपर को छोड़ के आप इकोनॉमिक्स है, साइकोलॉजी है, ज्योग्राफी है, बॉटनी जो, आप साइंस का सब्जेक्ट क्यों रखोगे, मत रखो, कोई दिक्कत नहीं है, आप ज्योग्राफी रख लो, ये भी तो रख सकते हो। अब बोले सर हिंदी में हम लोग इसमें से क्या चुने, तो भाई आप लोग यहाँ पर सेमेस्टर वन और टू में से कोई मतलब नहीं, आप फिलोसॉफी अच्छा लगता है रख लो, इंग्लिश अच्छा रख लो, बंगाली है, उर्दू संग, लेकिन बोले तीनों आपके पास सबके सब हाफ पेपर हार्ड पड़े हिंदी वालों के लिए। आपके लिए पता सबसे ये क्या रहेगा, या तो आप लैंग्वेज पे पढ़ लो, फिलोसॉफी हो सकता है आपके लिए सही, सिलेबस देख लीजिएगा, मैं नहीं बोल सकता कि अच्छा है नहीं खराब। इंग्लिश ऑनर्स में क्या पता है लिटरेचर पढ़ना है, और ऐसा सा मैंने आपको वीडियो में थ्रू बताया था, जब मैंने अपने खुद से वीडियो बनाया, मतलब फेस कैम वीडियो बनाया था, तो उसमें बताया था कि इंग्लिश वाला लिटरेचर आपको बहुत बेकार लगेगा, उससे अच्छा क्या है आप ये सब रख लो, लेकिन मार्केट में दिक्कत क्या है, इसका गेस्ट पेपर नहीं है, सब कुछ देख के चलना पड़ता है ना। तो कोई बच्चा बोलेगा सर सोशल साइंस का सेम कॉन्सेप्ट है, देखिए कॉन्सेप्ट अलग नहीं होने वाला, तो इसलिए अपना पेपर का चुनाव आपको सही से करना है कि MDC का माइनर से कोई मतलब नहीं, MDC अलग है, माइनर अलग है, एसीएम दोनों क्या तीनों सेम हो सकता है, तीनों सेम का ऑप्शन ही नहीं तो आप रखोगे कहाँ से, आप ये भी सोचो। आप इसमें और इसमें हो सकता है सेम, नो डाउट इसमें सेम हो सकता है, लेकिन ये सेम नहीं हो सकता आपका। तो इसलिए आप बाकी किसी डाउट रहेगा तो भाई आपके आपके कॉलेज है, कॉलेज का पता कर लो, मैच्योरिटी कर लो, ठीक है। तो ये Paper Selection समझ में आ गया, क्योंकि बहुत से बच्चों का कमेंट आ रहा था सर एसी में हम लोग हिंदी रख ले, MDC हिंदी, भाई रख लो कोई दिक्कत नहीं है, सिलेबस अलग अलग है, बस ये याद रखना है, ठीक है, अलग अलग सिलेबस है, एक ही सिलेबस नहीं है जो आपको पढ़ लोगे। अब देखिए कुछ कॉलेजों में बताया जा रहा है, जहां तक मुझे सूचना मिले बच्चों के द्वारा, सब बोला जा रहा है कि हम लोग का पेपर जो होगा वो जनवरी के लास्ट वीक में हो सकता है, या कह सकते हैं कि जनवरी के सेकेंड वीक में बोला जा रहा है कि एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जा सकता है। देखिए आपको मालूम है हमारा यूनिवर्सिटी अभी थोड़ा सा गजब का भी दिमाग उसका चल रहा है, ठीक है। तीन जनवरी को बोला गया तो तीन जनवरी डेट दिया दिया गया। अभी आप सभी बच्चों को मालूम है आपका इंटरनल हो रहा है, इंटरनल बहुत से कॉलेज हो चुका है, एडमिशन भी लगभग कॉलेज हो चुका है, कभी भी यूनिवर्सिटी कुछ भी कर सकता है। देखिए मेरे बोलने से क्या हो जाए बताइए, अभी मैं बोल दूंगा कि नहीं होगा, आप लोग रिलैक्स में चले जाइए, उससे अच्छा क्या है भाई पढ़ते रहो ना, क्या दिक्कत है। जनवरी पेपर नहीं होगा, चलिए मैं नहीं तो नहीं हूँ, फरवरी तो पेपर होगा आपका, सेमेस्टर वन जिस तरह हुआ था सेमेस्टर थर्ड भी तो होना चाहिए, तो तैयारी तो आपको करना ही पड़ेगा हिसाब से, तो उस हिसाब से करिए, ठीक है। तो ये कुछ अपडेट था जो मैंने आपको साझा कर दिया, बाकी कुछ भी अपडेट आएगा तो बता दीजिएगा, इसके लिए आप निश्चिंत रह सकते हैं। बाकी वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, जितना हो सके फेसबुक व्हाट्सएप जहां भी जुड़े हुए बच्चों शेयर करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।